ओके नमस्ते, आप सत श्री अकाल, मैं हूँ CA SANKALP KANSTIYA. So results are out और आप लोग, अ, काफी सारे प्रोफेसर्स के काफी यूट्यूब चैनल पे चेक कर रहे होगे रैंकर्स के इंटरव्यू, एंड सब में आपको एक ही चीज कॉमन मिलेगा, and that one thing is बहुत सारा राइटिंग प्रैक्टिस, चाहे वो बोले या ना बोले। बैकग्राउंड में मैं आपको बता देता हूँ दैट उन्होंने बहुत सारी राइटिंग प्रैक्टिस दी है, टेस्ट लिखे हैं, अपने आप को इवेल्युएट किया है, तब जाके उनको वो रैंक आया है। और आप तो खाली, अ, टॉप रैंकर्स का इंटरव्यू देख रहे हो, अदर देन दैट आल्सो जो भी स्टूडेंट्स क्लियर हुए हैं, well it requires a lot of writing efforts, जो कहीं ना कहीं एज स्टूडेंट्स अपन लोग उसको, अ, कंसिडर नहीं कर रहे। मैं तो हर बार बोलता हूँ that you know writing and not writing will make a difference of at least 10 marks in your paper. और 10 मार्क्स एक सीए फाइनल या एक सीए के स्टूडेंट के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, अ, मुझे बोलने की जरूरत भी नहीं है। सो, उसी चीज को ध्यान में रखते हुए प्लीज एक चीज, अ, मेरे को जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन जो नहीं क्लियर हो पाए अनफॉर्चुनेटली, उनसे भी मेरी काफी बात चालू है, and they admit and they realise that yes sir, थोड़ा कहीं ना कहीं इस चीज के ऊपर अगर हमने ध्यान दे दिया होता तो आज बात कुछ और होती। Well it's, it's never late, too late to mend, कोई बात नहीं, अभी अपन लोग उस चीज का ध्यान रख लेते हैं। देखो सीए का पोर्शन इतना वास्ट है ना कि कहीं ना कहीं अपने को लगता है यार और थोड़ा पढ़ लेता हूँ, और थोड़ा पढ़ लेता हूँ, यार अच्छी बात है ना, नहीं है उस बात को, बट जब तक उसको आप एग्जीक्यूट नहीं करोगे ना तो फिर बाद में एग्जाम में अगर कहीं भी कुछ ऊपर नीचे होता है, वो आपका माइंड आपको इतना इमीडिएटली क्लैरिटी नहीं देगा कि उस पर कैसे रिएक्ट करना है। वो तभी पॉसिबल है जब आप चीजों को लिखते रहो। तो इसी चीज के लिए मैं आप लोग के साथ यहाँ पे अभी ये वीडियो बना रहा हूँ, for a simple reason that अभी मेरा बैच चालू है, एक ऑलरेडी दो बैचेस चालू है, एस सी एम पी का लाइव बैच चालू है, एस एफ एम का लाइव बैच चालू है, एंड उन बैचेस में मैं ये संडे को लाइव टेस्ट रखने वाला हूँ, ठीक है। So if it is possible for you तो आप ये संडे को दे दो। If it is not possible ये संडे को कि सर हमारा ये पढ़ के नहीं हुआ, हमारा कुछ और पढ़ के हुआ है या हम लोग बाद में देना चाहते हैं, अप टू यू, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पेपर्स तो बन ही रहे हैं एंड आपको जब टाइम मिले आप देना, बट देना इसको। एंड, uh, तीन तीन चार चार पे, यू नो, तीन तीन चार चार टॉपिक्स कर लेना और फिर उसको देना। देखो एक एक चैप्टर वाइज भी देना मुश्किल हो जाता है कई बार, बट एटलीस्ट अगर मैं एस सी एम पी और एस एफ एम को डिवाइड करता हूँ चैप्टर्स में तो तीन चार आप टेस्ट दोगे तो आप लोगों को एक कॉन्फिडेंस आएगा, and you will also by default study for these chapters. So lean system, modern business, decision making का एक, अ, हमने एक सेट बनाया है। एस एफ एम में जो मेरा फेज 1 है mutual funds, portfolio, valuation of securities, उसका फेज बनाया है, and we are keeping it on this Sunday. In case आपको रजिस्टर करना है then, uh, you can get back to us.
on any of our numbers. तो ये नंबर पे आप कॉल करके डिटेल ले सकते हो, कब देना है, क्या देना है। बट प्लीज ये नंबर पे आप कॉल करना 11 A M to 7 P M के बीच में ही, because that's when the people who are going to respond to you will be available. दूसरा यार, ओल्ड सिलेबस का लास्ट अटेम्प्ट है, ठीक है। अब मुझे नहीं पता इंस्टीट्यूट क्या करने वाली है ये लास्ट अटेम्प्ट में, बट क्यों ना अपन इसको ऐसे ले ले दैट यार ये मेरी जिंदगी का भी लास्ट अटेम्प्ट है, एंड उसके लिए जो एफर्ट डालना है वो अभी से डालना चालू कर दे। 85-90% you would be there. अब थोड़ा उसको वो, वो गैप को फिल कर दो, ठीक है। So I am sure you are ready to put in the hard work. अगर उस चीज के लिए रेडी हो तो इस चीज के लिए भी रेडी होने चाहिए। एंड जरूरी नहीं है यही आपको टेस्ट देना है, आप खुद से भी अगर ये बेसिकली आपको सिर्फ बता रहा हूं मैं कि ये तीन चैप्टर्स है, तो जो मेरे को लगता है लॉजिकली लिंक कर रहे हैं, फेज वन में ये लिंक कर रहे हैं, इनमें से अप्रोक्सीमेटली 35 मार्क्स का पेपर आता है दोनों में, एसएफएम में भी एससीएमपी में। इसके लिए 35 का मैंने एक क्लस्टर बनाया, ऐसे और एक 35 का क्लस्टर बनाऊंगा आज से 15 दिन बाद, वो भी आप लोग दे देना, बेस्ट रहेगा। ये सिस्टमेटिकली शेड्यूल करके आप करोगे ना तो काम हो जाएगा साथ साथ में। अदरवाइज थोड़ा अपन लैग कर देते हैं, then फिर जब अक्टूबर का टाइम आता है ना तब अपन सोचते हैं कि लिखेंगे, बट तब तक ऑलरेडी इतना बर्डन होता है अपने पास पढ़ाई का, बैकलॉग्स का, that we are not able to do it. So इसके लिए वो, वो बैकलॉग आगे क्रिएट होने ही वाला है। We all know the vastness of the portion, तो वो जब होगा तब होगा, बट अभी तो अपन फ्रेश है एंड अभी एक जोश है, उस जोश में निकाल लो जितना, uh, राइटिंग प्रैक्टिस निकाल सकते हो। So this is what my advice is. You can join our Telegram channel, वहां पे भी मैं इस चीज का एक, uh, अपडेट दे दूंगा, so you will get to know about it. तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से वो आपको मिल जाएगा। एंड मिलते हैं एंड, uh, क्रैक करते हैं इस बार का अटेम्प्ट, ठीक है। कई स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि सर न्यू सिलेबस में शिफ्ट हो जाता हूं ना, छह ही पेपर देना है। इस भ्रम में मत रहना कि छह ही पेपर देना है, देना तो आठ ही पेपर है सर, बट वो तो एमसीक्यू है, इजीली मैनेज हो जाएगा। We'll wait and watch. But then वो एटीट्यूड क्यों रखना है अपने को, डीले वाला एटीट्यूड। आज नहीं तो कल, इन शॉर्ट मेहनत तो करने ही वाले हो ना, अभी टाइम है, कर लो। लास्ट अटेम्प्ट है, गोल्डन अटेम्प्ट है आईसीएआई के लिए भी, नो पैरेलल अटेम्प्ट्स, कर लेते हैं अपन यार अपना बेस्ट। चार महीना बस उतना चाहिए आपसे, करोगे ना? चलो, टाइम फॉर मी टू से hasta la vista. Prepare कर लो अपने आप को। आ, हो सकता है जिसके दोनों ग्रुप हो वो तो दोनों ना दे पाए, सो आपके हिसाब से आप शेड्यूल कर लो, बट they दो। ये, ये मैं जो क्लस्टर बना रहा हूँ ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत लॉजिकली मैंने सोच के बनाया है, पढ़ाया भी मैंने इस हिसाब से लाइव बैच में और क्लस्टर भी उस हिसाब से बनाया। इसको देना चालू कर दो, ये एक क्लस्टर दे दोगे ना, पास होने वाला टेंशन निकल जाएगा। थर्टी फाइव टू फोर्टी ये निकाल देगा आपको। और एक क्लस्टर दोगे ना, एग्जेम्पशन पे पहुंचोगे। और एक क्लस्टर दोगे ना, और अच्छे लेवल पे पहुंचोगे। As simple as it seems बस मेहनत करना है टू कंप्लीट दिस एंड वो एक एक हंड्रेड मार्क्स का, ये हाँ दोनों हंड्रेड मार्क्स के होंगे टेस्ट, हंड्रेड मार्क्स का वो एक एफर्ट लेना है, बस उतना कर दो। बाकी बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोग के साथ डिस्कस करनी है, एस सी एम पी का प्लानिंग एंड स्ट्रेटेजी, एस एफ एम का planning and strategy, and how are we going to approach in terms of revision lectures, वो सारी चीजें आप लोग के लिए आने वाली, आने वाले यू नो एक दो महीने में, ठीक है। Stay tune, stay subscribe, see you all, hasta la vista, take care, bye bye.